प्रेट पीटे के सोड में फिसिक पर आपका स्वागत है और आज की बुड़ी हम बात करने वाले हैं रोटरी टाइप सोलो नेट वाल के बारे में आप जिस डिजाइन में चाहिए जिस एंगल पर लगाना है जिस एंगल में आपका रोटरी टाइप सोलो नेट वाल को यूज करना है उस एंगल के लिए और उस जगा के लिए आप ले सकते हैं इसमें बहुत सारे डिजाइन आते हैं उन्हीं में से आज एक डिजाइन के बार कहीं भी कर सकते हैं तो ये जो बलेट पाइप है ये सिलेंडर के निच्छे वाले भाग में दिया हुआ है ए जो दूसरा पाइप है वो सिलेंडर Corn Wall हुआ है सिलेंडर छोटा है इसके लिए आपको ऐफ लग रहा होगा कि अगर आपको ऐसे में बड़ा सिलेंडर में आगर आपको इसका कनेक्शन देना है तो आसानी से बड़े सिलेंडर में भी दे सकते हैं जब हम सोलोनेर्ट वाल का लीवर लेप्ट साइड में करेंगे तो उपर वाले जो पाइप का कनेक्शन दिया हुआ है उसमें जाएगा इस वाल के मदद से जो हमारा प्र अपरेट कर सकते हैं और भी इसमें सोलोनेट वाल में बहुत सारे बिजाइन है बहुत सारे टाइप है जो मार्केट में अवेलेबल है लेकिन आटोमेटिक तरीका से वो सब वाल काम करता है मतलब कि उसके उपर एक कोईल लगाता होता है जब इलिप्टी año कनेक्शन कोईल में जाता है तो मैंगेट बनने के वज़े से उसमें एक स्वेंडल होता है वो उसमें डाला होता है मतलब और भी बहुत सारे इसमें समझाने और बाते उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बननूँगा ये मैं आज की वीडियो में बस इतना ही मैं आपको बताऊंगा कि हैंडली बरवाल कैसे काम करता है तो आप देखकर समझी गए होंगे कि हैंडली बरवाल किसी साब से काम कर रहा है हैंडली बरवाल का ये हमारा पहला वीडियो है और वीडियो आने वाला है जो आप उन सभी वीडियो को देख सकते हैं अलग अलग डिजैन में और अलग अलग प्रोसेस के लिए बहुत सारे सोलो नेट वाल के बारे में मैं वीडियो अभी बनने वाला हूँ जो आप देखकर सभी एंगल के लिए सभी दे जाने के लिए और सभी प्रोसेस के लिए या आप Handleber SolarNet वाल के इस्तमाल कर सकते हैं और उसके बारे में जान सकते हैं तो अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो पर लाइक जरूर किजिएगा और हमारे चैनल पर पहले बर हमारे वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्स्राइब करें कर दो हमारे चैनल को सब्स्राइब करें कर दो हमारे चैनल को सब्स्राइब करें